तो देखो मैं दाल पीठा बना रही हूं आप इसको फरे भी कह सकते हों तो इसे बनाना बहुत ही इसी है तो इसके लिए स्पूजी को पहले गरम पानी के साथ मिक्स करके उसका आटा तैयार कर लेंगे इस तरह से तो देखिए सॉफ्ट सा आटा तैयार करेंगे और यह दाल दाल में लशन, हरी मिर्च, लाल मिर्च इन सब को डालके अच्छे से पीच लेंगे और हल्दी नमक मिलाके इसे पेश्ट त्यार करेंगे और इसको इसमें भरेंगे इस तरह से पहले इसको हाथों से कर लेंगे तो बहुत ही इजी होता है बनाना अच्छा लगता है तो आपकी बनाकर जरूर खाईएगा तो देखिए इस तरह से हाथों पैसे कर लेंगे अब इसमें इस दाल को भरेंगे इसमें एक चम्बस दाल डाल देंगे और इसे इस तरह से साइट से अच्छे से कभर कर देंगे तो देखिए इस तरह से फरें तैयार हो जाएंगे तो ये बहुत जंदी बनेंगे तो आपको मैं एक और बना के दिखाती हूँ तो देखिए पहले इसको छोटे-छोटे आकार में तो इस तरह से हाथों पी इसको पहले कर लेंगे तो देखिए ये बहुत ही अच्छे से तैयार हो गया है तो इस तरह से बनाईगे और इसे फिर स्ट्रीम कर देंगे तो इसके लिए इसे पानी में स्ट्रीम कर सकते हो या घाप से भी इसे पका सकते हो जैसे कि पानी रखके उपन जाली रखके उस पी भी आप इसे बना सकते हो तो ये बहुत ही अच्छे बत्वे हैं तो आप जरूर बनाना तो पेंट आप किसी जरूर बना कर खाईएगा और हमें बताईएगा रेश्पी कैसी लगी तो अभी मैं इन सब को सारे कभर करके इस तरह से बना लूँगी फिर इसे पकाऊंगी श्टीम करूँगी तो आप जरूर बनाईएगे तो आपको हमारी रेश्पी कैसी लगी आप जरूर बताना तो चलो खेंट वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाबाई